अक्षय कुमार VS अजय देवगण топ 10 highest grossing movies अक्षय कुमार की दसवी highest grossing film है केशरी जिसने 100 करोड के बजट से 208 करोड रुपे कमाई थे तो वही अजय देवगण की दसवी highest grossing film है Rad, जिसने 70 करोड के बजट से 174 करोड रुपे कमाई थे पॉइंट अक्षय कुमार को मिलता है, अक्षय कुमार की नौवी हाइस्ट ग्रोसिंग फिल्म है रुस्तम, जिसका बजट था 65 करोड और इसने कलेक्शन किया 218 करोड का, तो वही अजेय देवगन की नौवी हाइस्ट ग्रोसिंग फिल्म है, जिसका बजट था 65 करोड और इसने कलेक्शन किया 156 करोड का, तो फिर से पॉइंट अक्षय कुमार को ही मिलता है, अक्षय कुमार की आठवी सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म है, अक्षय कुमार की साथवी हाइस्ट ग्रॉसिंग फिल्म है एरलिफ्ट जिसने 60 करोड के बजट से 230 करोड रुपे कमाए थे वही अजय देवगन की साथवी हाइस्ट ग्रॉसिंग फिल्म है बोल बच्चन जिसने 65 करोड की बजट से 166 करोड रुपे कमाए थे पॉइंट अक्षय कुमार को मिलता है अक्षय कुमार की छठी हाइस्ट ग्रोसिंग फिल्म है Mission Mangal जिसने 55 करोड के बजट से 290 करोड का box office collection किया था तो वही अजय देवगन की छठी हाइस्ट ग्रोसिंग फिल्म है शैतान जिसने 80 करोड के बजट से 212 करोड का box office collection किया था तो फिर से point अक्षय कुमार को मिलता है अक्षय कुमार की पाँचवी सबसे ज्यादा कमाने वाली फिल्म है Houseful 4 जिसका बजट था 160 करोड और इसने 295 करोड रुपए कमाए थे तो वही अजय देवगन की पाँचवी सबसे ज्यादा कमाने वाली फिल्म है Singham Return जिसका बजट था 90 करोड और इसने 220 करोड रुपए कमाए थे अक्षय कुमार की चौथी highest grossing film है सूर्यवंशी जिसने 160 करोड के बजट से 298 करोड रुपए कमाए थे तो वही अजय देवगन की चौथी highest grossing film है Total धमाल जिसने 105 करोड के बजट से 230 करोड रुपए कमाए थे तो पॉइंट अक्षय कुमार को मिलता है अक्षय कुमार की तीसरी सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म है टॉयलेट एक प्रेम का था जिसका बजट था 70 करोड और इसने कलेक्शन किया 314 करोड का वही अजय देवगन की तीसरी सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म है गोलमाल अगेन जिसका बजट था 90 करोड और इसने कलेक्शन किया 310 करोड का अक्षय कुमार की 2nd highest grossing film है गुड न्यूज जिसने 100 करोड के बजट से 320 करोड रुपए कमाए थे तो वही अजय देवगन की 2nd highest grossing film है दृश्यम टू जिसने 70 करोड के बजट से 345 करोड रुपए कमाए थे तो पॉइंट अजय देवगन को मिलता है अक्षय कुमार की अब तक की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म है रोबोट 2.0 जिसने 500 करोड के बजट से 800 करोड रुपए कमाए थे तो वही अजय देवगन की अब तक की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म है ताना जी जिसने 125 करोड के बजट से 362 करोड रुपए कमाए थे तो पॉइंट अक्षय कुमार को मिलता है तो यहां टॉप 10 हाइएस्ट ग्रोसिंग मूवी के मामले में विनर अक्षय कुमार है वैसे इन दोनों में आपका फेवरेट कौन है वीडियो को लाइक करके कमेंट में बता कर जाना और ऐसे ही कमपेरिजन वीडियो के लिए चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लेना